दोस्तो आज मैं बात करने वाला हूँ की लोगर के बारे में अब आप सोचेंगे कि ये कीबोर्ड लेके की लोगर के बात करेगा ये क्या बात होई? बात बिल्कुल पलने नहीं पर रहा है यानि समझ नहीं आ रहा है तो बने रही है इस वीडियो के साथ तो बिना वक्त जाय कि ये इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो अगर आप फेस्बूक, ट्यूटर, जीमेल, लिंक्दिन वगर ये उसकरते हैं या फिर कोई भी सोचल नेटवक्स आइड ये उसकरते हैं अपने स्मार्टफोन में या अपने कम्प्यूटर में तो ये वीडियो आपके लिए ही है अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया तो फिर बाद में आप अफसोस करते हैं रह जाएंगे कि है बगवान ये हमने साथ क्या हो गया काश ही बाद हमका पहले पता चल गया होता तो आज हमका ये दिन देखने को ना पड़ते जी हाँ दोस्तो सोशल मीडिया पर आपके जितने भी अकाउंट्स है लाइक फेस्बूक जीमेल ट्विटर लिंक्डिन वगरा वो सारे अकाउंट्स यहां तक कि आपके बैंक अकाउंट्स भी हैक हो सकते हैं हाला कि अभी तक नचाने कितने सारे अकाउंट्स हैक हो चुके हैं आपकी एक छोटी सी घलत ही आपका खाता खाली कर सकता है यानि आपके बैंक अकाउंट्स साड़े पैसे उराये जा सकते हैं लेकिन कैसे तो मैं आपको बता दू कि की लोगर की मदद से अब ये की लोगर क्या होता है ये कैसे काम करता है और कैसे की लोगर की मदद से अकाउंट्स साड़े पैसे उराये जा सकते हैं लेकिन सबसे एहम सवाल ये है कि इससे बचें कैसे ताकि हमारे सोशल मीडिया पे जितने भी अकाउंट्स है वो hack न हो और हमारा bank account बिल्कुल सुरक्षित रहे ताकि कोई भी person या कोई भी hacker उसे hack न कर पाए तो आज मैं इनी सब चीजों के बार में discuss करने वाला हूँ तो चली जानते हैं कि Keylogger क्या होता है देखिए Keylogger एक ऐसा system होता है, ऐसा program होता है जो कि सभी case stroke को record करता है एक device में और आप अपने system पे facebook, gmail, tutor, linkedin वगारे यूज़ कर रहे है या फिर आप banking sector का कोई site यूज़ कर रहे है तो आपके सारी details like user ID और password overall आपने keyboard से जितने भी buttons दबाए हैं जो भी type की हैं, वो सारी चीज़ें Keylogger के जरीए record हो जाती है और जिसने भी Keylogger लगाया होता है वो बाद में उसे निकाल लेता है और फिर वो जो चाहे कर सकता है मतलब यह कि आप यू समझें कि आपके सारे accounts hack हो चुके हैं वो आपके account से चुटकियों में पैसे उड़ा सकता है दोस्तो Keylogger का user ज्यादे तर टार्गेटेट अड़ाय करने के लिए क्या जाता है दोस्तो Keylogger जो हुई हो बैसिकली दो वराइटी में आते हैं पहला software based दुसरा hardware based software based में होता यह है कि जब आप computer पे internet यूज़ करते हैं फिर Keylogger software हो जाता है install फिर आपके सारे की stock को यानि आप keyboard से जो भी buttons type करने हैं जो भी id password डाले हैं वो सारी चीज़े record हो जाती है और उसके पास चली जाती है जिसने भी Keylogger software बनाया होता है और फिर वो आपके system को remotely monitor करता है कहीं दूर बैठे आपके system पे नजर बनाया रखता है कि आप keyboard से क्या-क्या type करने हैं क्या-क्या आप id password डाल रहे हैं वो सारी चीज़े उसको पता चलते रहता है आपको बता दे कि Keylogger को हम spyware भी कहते हैं Keylogger क्या होता है कि लोग keyboard driver समझ कर किसी software को install कर लेते हैं बट actual में वो Keylogger होता है और दोस्तों दूस्ता system जो है Keylogger का वो है hardware-based Keylogger hardware-based Keylogger को पहचाना बहुत ही जाधा आसान है क्योंकि hardware-based Keylogger आसानी से देख सकते हैं क्योंकि यह mainly dongle के forms में होते हैं या फिर आप यू कहलें कि यह pen drive के जैसे होते हैं जो लगे होते हैं USB port में और फिर वो बंदा सारी चीज़ी monitor करते रहता है कि आप keyboard से क्या-क्या चीज टाइब कर रहे हैं क्या-क्या ID login कर रहे हैं क्या-क्या password डाले हैं वो सारी चीज़ें कौन बंदा जो keylogger लगाता है वो बंदा दोस्तो इसके लावा एक और next level की चीज़ है वो ये है कि किसी ने keyboard के अंदर ही keylogger को fit कर दिया हो उसको कहते हैं key grabber module और फिर आप keyboard से क्या-क्या चीज टाइब कर रहे हैं वो सारी चीज़ें wireless सी transmit कर सकता है या फिर जिसने भी इसके अंदर fit किया है मतलब keyboard के अंदर fit करता है वो बाद में उसको निकाल के ले जाता है इसके अलावा दोस्तो तीन और ऐसी चीज़ें है जो कि काफी ज़ादा हैरान करने वाली है नमबर एक wireless keyboard जैसा कि आपको पता होगा कि wireless keyboard में wire नहीं लगे होते हैं ये signal-based system होता है जैसे आप keyboard से कुछ भी type करते हैं तो वो signal आपके computer तक जाता है फिर computer respond करता है तो ऐसे में मान लेजिए unencrypted signal अपने computer तक भेशते हैं और बीच में कोई बंदा कोई ऐसा device काम में ले ले जो उस signal को, उस frequency को बीच में ही intercept कर रहा हो तो ऐसे में उस person के लिए पता लगाना बहुत ही ज़ादा आसान हो जाएगा कि आपने keyboard से क्या-क्या चीज़े type की हैं क्या-क्या ID डाले हैं, क्या-क्या password डाले हैं तो यह बहुत ही जादा खतनात साबीत भी हो सकता है और दोस्तों दुसरा जो है, वो थोरी सी high-tech है वो यह है कि जब आप keyboard से कुछ भी type करते हैं तो किस की जो आवाज होती है, वो काफी अलग होती है इंसानी दिमाग, analysis करके यह नहीं बता सकता है किसे क्या-क्या चीजे type की है सिर्फ सुनके बता सकता है, क्या type हो रहा है कुछ भी पता चल सकता है, नहीं पता चल सकता है लेकिन machine ज़रूर बता सकता है तो सोची अगर कोई ऐसा machine काम में ले ले कोई ऐसा device काम में ले जो यह analysis करके बता दे कि सामने वाला बंदा क्या type कर रहा है तो ऐसे में जो सामने वाला बंदा user ID और password डाल रहा है तो वो machine analysis करके record कर सकता कि वो क्या-क्या चीजे type कर रहा है तो यह चीजे काफी ज़दा खत्राच साबीत भी हो सकती है और दोस्तों तिसरा जो है वो यह है कि mobile में भी keylogger लगाया जा सकते हैं हाँ यह बात अलग है कि mobile में अगर keylogger लगाएगा like pin drive type में तो वो तो उपर सही पता चल जाएगा कि भाई किसी ने keylogger लगाया है यह pin drive कैसा है भाई किसको क्या message कर रहे है, mail कर रहे है, facebook, whatsapp, instagram पर किसको क्या message कर रहे है, किसको क्या comment कर रहे है वो सारी चीज़ें online उसके पास चली जाती है किसके पास, जो keylogger बनाया होता है उसके पास इतना ही नहीं दोस्तों, अगर आप bank के site पर visit करते हैं online banking करते हैं, transaction करते हैं तो उसके लिए आपको ID और password डाल के login करना होते हैं अब जैसी ID और password डालते हैं, तो वो ID और password keylogger के जरीए record होके उसके पास चली जाती है किसके पास, जो keylogger बनाया होता है उसके पास फिर वो ID और password के जरीए आपकी सारी details निकाल लेता है और जैसा कि आपको पता ही है कि hacker के लिए आपका इतना details उसके लिए काफी है फिर वो किसी भी तरीके से, hacker है वाई, smart तो हो गाई तो वो किसी भी तरीके से आपके mobile number को hack कर लेता है तो फिर जितने भी transaction करने के लिए OTP जाता है वो तो easily access कर सकता है क्योंकि already आपके mobile number को hack किया हुआ है तो बस उसके लिए इतना आसान है, चुक्कियों में वो आपके account से पैसे उड़ा सकता है इसलिए मैं आपको कहूँगा कि कभी भी online banking वाला काम cyber cafe में ना करे क्योंकि cyber cafe वाले भी keylogger लगाये हुएते हैं हाला कि bank जो है, वो keylogger के against हम सभी लोगों को protection देती है virtual keyboard का लेकिन ज्यादा तर लोग virtual keyboard का इस्तमाल नहीं करते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि इसका खायम्याजा क्या हो सकता है उनका पुरा account hack हो सकता है सकेंडों में पैसे उड़ाया जा सकते हैं इसलिए याद रखें दोस्तों, कभी भी net banking वगरा यूस करें तो virtual keyboard का इस्तमाल जरूर करें पर अब आप लोगों के मन में ये सवाल उठ रहोगा कि जब keylogger इतना ही ज़ादा खातरनाक है तो इसे बनाया ही क्यों गया इसे बैन क्यों नहीं कर दिया चाता है तो मैं आपको बता दू कि keylogger को बनाया गया था official work के लिए like office में जो employee होते हैं उन लोगों के दिन भर में क्या activity रहते हैं वो लोग computer पे क्या-क्या काम करते हैं उन पे नजर रखने के लिए keylogger को बनाया गया था यह कहीं काम के time पे time pass तो नहीं कर रहे हैं आपको बता दे कि जितनी भी IT companies हैं वो लोग keylogger के इस्तेमाल करते हैं अपने करमचारी पे नजर रखने के लिए लेकिन अब ज्यादातर लोग keylogger का गलत इस्तेमाल करते हैं अगर आप इससे बचना चाहते हैं तो अपने computer को चेक करें कि किसी ने keylogger तो नहीं लगा दिया है दूसरा यह कि अगर आप mobile laptop tablet computer यूज़ कर रहे हैं उससे कोई फरक नहीं पड़ता है आप कभी भी unknown link पे click ना करें क्योंकि वो ज्यादातर मतब समझे 99% malicious link होते हैं उस पे click करते हैं फिर वो keylogger install हो जाता है तो avoid करें हमेशा unknown link को और अपने system में antivirus जरूर रखें और हाँ एक बात तो बता ना भूली गया ज्यादा तर keylogger गंदी वाली site पे होते हैं आप समझ रहे होंगे मैं किस site के बात कर रहा हूँ तो वैसे site सर्फ ना करें वाड़ना virus आने के ज्यादा chances होते हैं virus में भी बहुत तरह के होते हैं बहुत ज्यादा dangerous भी होते हैं अगर आप virus के बार में पूरी detail में जानना चाहते हैं तो link description में है आप जाके check जरूर करें उस video को देखें तो खैर मैं आपको clearly समझा दिया कि keylogger क्या होता है ये कैसे काम करता है और कैसे keylogger की मदद से आपके social media पे जितने भी account से वो hack हो सकते है even आपका bank account भी hack हो सकता है अगर अभी भी कोई सवाल या सुझाव है तो आप मुझे comment करके ज़रूर बता है मैं जल से जल response करने की कोशिश करूँगा अगर आपको ये video अच्छे लगए तो इसे like करें अपनों दोस्तों के साथ share करें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा informative वीडियो है आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो जल्दी से इस टेकनिकल मैदा वीरूप चैनल को सब्सक्राइब करके बैल इकन को प्रेज ज़रूर करें ताकि आगे भी ऐसे ही informative वीडियो अब तक पहुंच सके तो मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत